हुआ फ्रेंड्स कैसे है सब लोग मैं कामिल से हैं आज आप के लिए लेके आया हूँ एक नाया टॉपिक तो फ्रेंड्स आज का टॉपिक है नाउन आज हम देखें कि नाउन क्या होते है वाट इसे नाउन नाउन में बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो एक लैंग्वेज में होते हैं और इसके डेफिनेशन को हम ऐसे भी कह सकते हैं नाउन is the name given to a person, a place, an animal, a thing, an idea और emotion तो नाउन क्या होते हैं नाउन वो होते हैं नाउन याने किसी person याने किसी इंसान या किसी व्रेक्ती और place याने किसी जगा और animal याने कोई जानवर और thing याने कोई चीज, idea या फिर emotion इमोशन याने हमारी feelings उनको दिये हुए नाम वो होते हैं नाउन फ्रेंग्स अब ये person, place, animal, thing, idea और emotion ये इसको हम और अच्छे से example के साथ समझते हैं उनके example देख लेते हैं तो पहला था person person, a name for a person याने किसी इंसान का नाम जैसे max, julie, michael, bob, kamil, etc. फिर animal, animal, a name for an animal याने किसी जानवर का नाम जैसे dog, cat, cow, kangaroo, lion, tiger, peacock, rabbit, etc. फिर आदा है place, a name for a place a name for a place याने किसी जगा का नाम जैसे London, Australia, Canada, Mumbai, Pune, Bahramati, etc. फिर होगा thing a name for a thing किसी चीज का नाम, किसी वस्तु का नाम जैसे bat, ball, chair, door, house, computer, etc. फिर होगा idea, a name for an idea आइडिया में होगा devotion, superstition, happiness, happiness याने खुशी और superstition याने अंदविश्वास और excitement तो यह हमने definition को अच्छे से समझ लिया, अब noun find करना होतो हमें कुछ भी नहीं, सिर्फ हमें sentence में से किसी person, place, animal, thing, idea और emotion को दिया हुआ नाम ढूणना है और उसको underline करना है बस इतना ही, बहुत ही simple है now तो friends, आज के वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको वीडियो पसंद आया है प्लीज, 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 लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, टेंक यू याइक, चलीज, बहुत है से लिए Scottish प्लीज, युझो आपको